नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल AVTAR STUDY पर। मित्रों, इस कैलेंडर की श्रृंखला में आज हम कैलेंडर का एक नया टॉपिक पर चर्चा करेंगे, जिसे कैलेंडर की पुनरावृत्ति के रूप में हम जानते हैं। अब इसका मतलब क्या होता है, कैलेंडर की पुनरावृत्ति का मतलब क्या होता है? जैसे कोई भी कैलेंडर हमारे पास है, जैसे हम बात कर लें अगर 2022 का जो कैलेंडर होगा ये किस वर्ष समान होगा, ये ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसको हम दो तरीके से बताएंगे। एक तो बताएंगे कैसे हम ऑप्शन सॉल्व कर सकते हैं, और दूसरा इसका जो नियम है वो नियम क्या है उस पर हम विचार कर लेंगे। ठीक है, चलो देखते हैं। देखो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है इसमें। पहला क्वेश्चन इसमें कह रहा है वर्ष 1990 का कैलेंडर निम्न में से कौन से वर्ष समान होगा। ठीक है, अब यहाँ पे मैं एक बार बता रहा हूँ, एक बात ये है कि अगर कोई भी कैलेंडर होगा तो वह जो वर्ष हमारे होंगे वो उनके आधार पर तय होगा। यानी अगर जो वर्ष, अगर वो समान वर्ष होगा, क्योंकि वर्ष दो प्रकार के होते हैं, एक समान वर्ष होता है और एक होता है हमारा अधिवर्ष। अधिवर्ष, ठीक है, तो सबको पता होगा यहाँ पे कि समान वर्ष क्या होते हैं। समान वर्ष वो होते हैं जो चार से न कटे, यानी उसका जो लास्ट दो अंक होता है वो चार से नहीं कटता तो उसे हम समान वर्ष कहते हैं। अधिवर्ष वो होता है जो जिसके लास्ट के दो अंक चार से कट जाएं, वो क्या होते हैं, वो अधिवर्ष हो जाते हैं। ठीक है, तो याद रखना कि अगर कोई सामान्य वर्ष का कैलेंडर है तो वो सामान्य वर्ष वाले में ही मैच करेगा। ठीक है, सामान्य वर्ष वाले में ही क्या करेगा, मैच करेगा। और कोई अगर लीप वर्ष वाला है यानी अधिवर्ष वाला कैलेंडर है तो वो कहाँ मैच करेगा, वो वह अधिवर्ष वाले कैलेंडर में मैच करेगा। तो ये आपके दिमाग में सेव होना चाहिए। अब पहले देखो तो ध्यान से यहाँ पे जो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि ये कैसा कैलेंडर है, यानी ये वर्ष जो है कैसा है, क्या ये सामान्य वर्ष है? अगर सामान्य है तो कोई दिक्कत है नहीं, सामान्य में मैच कर जाएगा। तो लास्ट के दो अंक चेक करो, क्या ये चार से कट रहे हैं क्या? नब्बे क्या चार से कट रहा है? नहीं, नब्बे चार से नहीं कट रहा है। इसका मतलब ये कैसा होगा बताओ, ये होगा सामान्य वर्ष वाला वर्ष है। ठीक है, यानी क्या होगा ये, ये है हमारा सामान्य वर्ष है। ठीक है, अब सामान्य वर्ष का जो कैलेंडर होगा वो सामान्य वर्ष में मैच करेगा, यानी लीप वर्ष में मैच नहीं करेगा। तो यहाँ पे देखो ये छियानवे क्या है, लीप है, तो ये ऑलरेडी गलत हो गया। दो हज़ार ये भी क्या है, लीप है, ये दोनों गलत हो गए। बचे कितने, दो ऑप्शन, एक पहला एक दूसरा। अब गलत कैसे हुए, क्योंकि छियानवे पूरा कट रहा है, इसका मतलब ये लीप है, दो हज़ार भी क्या है, लीप है, और लीप है तो ये मैच नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ नब्बे हमारा कैसा है, सामान्य, सामान्य कैलेंडर है या सामान्य वर्ष है। ठीक है, दो ऑप्शन बचे, दोनों में हमको क्या चेक करना है। अब देखो यहाँ पे जो 1990 लिखा हुआ है, इसमें तीन टर्म आपको मिलेंगे। क्या क्या मिलेंगे? एक मिलेगा वर्ष, दूसरा मिलेगा लीप वर्ष यानी अधिवर्ष, और तीसरा मिलेगा सेंचुरी यानी शताब्दी मिलेगा हमको। ठीक है, ये पीछे आप पढ़ चुके हैं। अगर आप पीछे हमारे दो वीडियो नहीं पढ़े हैं तो पहले आप उसे जाकर पढ़ लीजिए, क्योंकि हमारी क्लास कैसी है, ये हमारी आज की क्लास तीसरी है। ठीक है, तीसरी क्लास कैलेंडर की हो रही है। आप सभी लोग दो क्लास पढ़ लीजिए, उसके बाद यहाँ पे आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। अब देखो ध्यान से, पहले तीन है जिसमें तीनों में सेम शेषफल आएगा, वही क्या होगा, हमारा समान कैलेंडर हो जाएगा। अब देखो 1990 में 90 क्या है, ईयर से। लीप ईयर्स कैसे निकालोगे, 90 को 4 से डिवाइड करोगे, जो भागफल आएगा वो लीप हो जाएगा। तो भागफल कितना आएगा, चार दूनी आठ, और चार दूनी आठ कितने आएंगे बताओ, बाईस आएगा। ठीक है, अब सेंचुरी कोड 1900 क्या है, सेंचुरी है, सेंचुरी कोड कितना होगा, सेंचुरी कोड हमारा होगा ज़ीरो, क्योंकि शेषफल कितना आएगा 300। अब देखो इसको हम अगर सात से डिवाइड कर दें तो शेषफल क्या आ सकता है, सात से डिवाइड करेंगे, सात यहाँ पे तीन बार जाएगा, शेषफल एक बचेगा। यहाँ सात इक्यानवे सात हो जाएगा बीस, सात दूनी चौदह, कितना बचा छः, छः और एक सात ये भी कैंसिल हो जाएगा, यानी शेषफल जीरो आएगा। यानी उन्नीस सौ सत्तानवे और दो हज़ार एक में जिसमें शेषफल जीरो आएगा वही हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो चलो चेक करते हैं, देखते हैं पहला ऑप्शन क्या है। पहला ऑप्शन उन्नीस सौ सत्तानवे, क्या इसमें जीरो शेषफल आ रहा है क्या? उन्नीस सौ सत्तानवे में सत्तानवे क्या है, ईयर्स है। लीप ईयर्स कितने आएंगे बताओ, लीप ईयर्स आ जाएंगे कितने आएंगे, चौबीस आएंगे ना, हाँ, चार दूनी आठ, चार चौक सोलह। ठीक है, सेंचुरी कोड कितना होगा, जीरो, डिवाइड करोगे सात से, सात त्रिक इक्कीस कितना बचा तीन, सात इक्यानवे सात, और यहाँ पे सात त्रिक इक्कीस कितना बचेगा छः, छः तीन नौ। क्या शेषफल जीरो आया? नहीं, इसका मतलब ऑप्शन ए भी क्या है, गलत, यानी ऑप्शन डी हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो मैं चलो इसको सॉल्व करा के दिखा देता हूँ, क्या इसमें शेषफल जीरो आ रहा है। देखिए 2001 है तो 2001 में ईयर्स कितने होंगे, एक, leap years zero, century code कितना होगा छः। ठीक है, सात से डिवाइड करोगे छः एक सात कैंसिल हो जाएगा, क्या आया जीरो। ठीक है, तो जीरो आ रहा है, इसका मतलब यहाँ भी जीरो आया, यहाँ भी जीरो, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, 1990 का जो कैलेंडर है वो 2001 में सेम कॉपी हो जाएगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसका नियम क्या है ना। अब तो ऑप्शन से आप कर लोगे आराम से, लेकिन अगर मान लो अगर मगर मान लो अगर ना ऑप्शन से नहीं करना, आपको नियम से कैसे करना है, तो याद रखो कि ईयर्स को जब चार से डिवाइड करोगे तो ये चार प्रकार का शेषफल देगा। शेषफल कितने प्रकार के आएंगे बताइए, चार प्रकार आएगा, या तो एक आएगा, या तो दो आएगा, या तो तीन आएगा, या तो जीरो आएगा।
याद रखना अगर शेषफल एक आया तो उसमें हम क्या करेंगे, उस वर्ष में छः वर्ष का जो बाद का कैलेंडर होगा वह रिपीट हो जाएगा। शेषफल दो आया तो वहाँ पे ग्यारह वर्ष के जो बाद का कैलेंडर होगा वो रिपीट हो जाएगा। शेषफल तीन आया तो ग्यारह वर्ष बाद का कैलेंडर क्या होगा बताओ बच्चों, वहाँ पे रिपीट हो जाएगा। शेषफल जीरो कब आएगा, जब वह वर्ष लीप होगा, और लीप होगा तो वो अट्ठाईस वर्ष बाद का जो कैलेंडर होगा वो क्या होगा, वो हमारा सेम उसमें कॉपी हो जाएगा। अब यहाँ पे दिखाते हैं कि 1990 में ईयर्स क्या, क्योंकि ईयर्स को हमको चार से डिवाइड करना है, तो ईयर हम बता चुके हैं लास्ट के दो अंक क्या होते हैं ईयर, चार से डिवाइड करोगे शेषफल कितना आएगा, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, शेषफल कितना आएगा दो, और दो आया तुम कितना ऐड करेंगे बताओ, ग्यारह वर्ष, किसमें, उन्नीस सौ नब्बे में। उन्नीस सौ नब्बे में जब ग्यारह वर्ष ऐड कर दोगे तो कितना आ जाएगा बताओ, दो हज़ार एक, यानी उन्नीस सौ नब्बे का जो कैलेंडर है वह दो हज़ार एक में सेम कॉपी हो जाएगा। ठीक है, तो आपको पहला क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। ऐसे ही हम तीन क्वेश्चन यहाँ पे रखे हैं और आप लोग सभी लोग इसको सॉल्व करके आंसर कमेंट करिए। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो क्या है, ठीक है। हम्म, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि वर्ष उन्नीस सौ वर्ष 2019 का कैलेंडर निम्न में से किस वर्ष समान होगा। ठीक है, सभी लोग कमेंट करके इसका राइट आंसर कमेंट करिए और सभी लोग बताइए कि यह वीडियो आपको कैसी लग रही है। ठीक है, देखो 19, हाँ, क्या कह रहा है, 2019, 2019 में ईयर्स कितने हैं, 19, चार से डिवाइड करोगे तो चार चौक से सोलह, शेषफल कितना आएगा तीन, और तीन आएगा तो 11 वर्ष बाद का कैलेंडर क्या होगा समान, कब से, 2019 से 11 वर्ष ऐड कर दोगे तो कितना आ जाएगा बताओ, ये आ जाएगा 2030, यानी रियल क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। तो पहले वाले हमारे पहले वाला जो क्वेश्चन था उसमें हमने आपको ऑप्शन बताया कैसे ऑप्शन सॉल्व करेंगे और नियम भी बताया कि नियम से कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो दूसरा जो हमारा क्वेश्चन है वो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलो ऐसे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहा गया है वर्ष 2008 का कैलेंडर निम्न में से कौन से वर्ष समान होगा। तो 2008 में देखो यहाँ पे ईयर्स कितने होंगे, ईयर्स होंगे 8, और 8 से 4 से डिवाइड कर दोगे तो शेषफल आया 0, 0 मतलब क्या होगा, 28 वर्ष बाद का कैलेंडर। 28 वर्ष बाद कब से, 2008 से 28 ऐड कर दोगे तो वहाँ पे क्या होगा, वह उस कैलेंडर से सेम कॉपी हो जाएगा। तो कितना आ जाएगा, 2036, यानी ऑप्शन नंबर हमारा, हाँ इसमें क्या है, बी सी हो गया, कोई दिक्कत नहीं। ऑप्शन नंबर इसको बी कर लो, इसको सी कर लीजिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट क्या है, ऑप्शन नंबर बी। हाँ ठीक है, चलो आगे देखो, अगला क्वेश्चन है question number four. Question number four में क्या कह रहा है, वर्ष 2024 का कैलेंडर कौन से वर्ष में फिर से उपयोग में किया जा सकता है? देखो ध्यान से पहले, अगर 2024 है तो इसका मतलब ये है कि 2024 का जो चार है, यानी जो ईयर्स हैं कौन से, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर क्या कट रहा है? हाँ कट रहा है, चार से कट जाएगा। इसका मतलब कैसा है, लीप, और अगर लीप है तो कितना ऐड करना है बताओ, 28 वर्ष। अब आपको यहाँ पे लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, आप बिना लिखे आप तुरंत इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो। एग्जाम में अगर आपको ऐसे क्वेश्चन तैयार रहेंगे तो वहाँ पे आपको कैलेंडर में कोई भी समस्या नहीं आएगी। और जब कैलेंडर में आप सही से क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तो आगे जो अन्य हमारे कुछ लेंदी क्वेश्चन होंगे वहाँ पे हम पूरा टाइम इसका दे देंगे। तो आपको बेहतरीन तरीके से तैयार होना चाहिए। तो 28 वर्ष जब ऐड करोगे उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार चौबीस में तो कितना आ जाएगा, आठ चार बारह, यहाँ पे पाँच, तो कितना आ जाएगा बताइए, हम्म आठ चार बारह, तो यहाँ पे कितना होगा बावन। तो दो हज़ार बावन का जो कैलेंडर है वो क्या होगा, सेम होगा, किससे, दो हज़ार अड़तालीस से। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आगे देखिए तो मित्रों आज के लिए हम इतना रख रहे हैं क्योंकि देखो इस टाइप के क्वेश्चन जो हैं उस चार प्रकार के क्वेश्चन मैं चार क्वेश्चन करवा चुका हूँ। कल का हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा इसमें उसे हम ज्ञात करेंगे कि जो समान माह वाले माह होते हैं, ठीक है, कौन सा, समान माह वाले माह, समान माह वाले कौन से होंगे, माह, ठीक है, यानी कौन सा माह जो होगा वह किस महीने से सेम होगा। अभी तो हम बात कर चुके वर्ष की, क्योंकि वर्षों की जो पुनरावृत्ति होती है उसकी हम बात कर चुके। अब हम कुछ माह की जो पुनरावृत्ति है यानी समान माह वाले जो माह होते हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। तो कल के वीडियो में हम या, या क्वेश्चन या टॉपिक्स पे चर्चा करेंगे। आप सभी लोग हमारे वीडियो, क्योंकि हमारा जो वीडियो है वह पाँच पाँच पी एम पर रोज़ अपलोड होता है इस AVTAR STUDY चैनल पर, ठीक है। तो आप सभी लोग अगर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और पाँच बजे का टाइम आप बिल्कुल देखें और देख करके इस चैनल के माध्यम से अपनी रीजनिंग को आप मजबूत कर सकते हैं। तो मित्रों कल मिलते हैं इसी टाइम पे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।